मुख्यमंत्री करनेया उत्थान योजिना या मुख्यमंत्री बाली का माद्यमिक पलश्टू परत्सान योजिना 2023 में इंटर में पास की हैं और अगर आप मुख्यमंत्री करनेया उत्थान नीत योजिना के लिए अपलाई की हैं तो इसका bank verification start हो चुका है और आपको अपना verification करना होगा तो verification कैसे ही किया जाता है चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो सबसे पहले आपको कोई भी Google ब्राउजर को open करना होगा उसके बाद यहां आप टाइप करेंगे medasoft और enter press कर देंगे उसके बाद यह medasoft.vr.nic.in your official site है इसको open करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का user interface देखने को मिलेगा यहां आप देखिए मुख्यमंतिरी करने उत्थान योजना मुख्यमंतिरी बाली का माध्धिमिक पलस्टू परुत्सान योजना अपलाई ओनलाइन 23 इसके option पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का user interface देखने को मिलेगा यहां student वाला corner पर आएंगे और login for student इसके option पर हम क्लिक करेंगे उसके बाद यहां अपना user id फिल करेंगे यहां password फिल करेंगे यह capture यहां फिल करेंगे और login के option पर क्लिक करेंगे जो user id आपके mobile number पर registration करने के वक्त आया है वही id और password फिल करना है अगर आप भूल चुके हैं तो यहां forget करके मगवा सकते हैं चलिए हमको याद है हम फिल कर लेते हैं और login के option पर क्लिक करते हैं उसके बाद आप अपने पैनल में login हो जाएंगे आपका यहां पूरा details दिया हुआ रहता है आपका नाम रहता है आपका current status में देखें यह verified लिखा हुआ है और यहां आप कोई भी correction अभी नहीं कर सकते हैं तो यह देखें नीचे आपका यहां चार step complete है एक step में बलेक है जो बलेक कौन सा है यहां देखें approved for payment यही वाला बलेक है तो issue को आपको fill करना है तो fill करने के लिए सबसे पहले आपको approved for payment इसके option पर ही click करना है उसके बाद आपका यहां पुरा नाम आ जाएगा आपका registration नमबर आ जाएगा bank account का नमबर आ जाएगा उसके बाद यहां से अपना district का नाम select कर लेगे जो भी आपका district परता है उसको select कर लेगे उसके बाद यहां अपना mother name fill करेंगे यहां 12 का roll number fill करेंगे airbit card का हिसाब से और यहां status में आप यहां लिख देंगे approve उसके बाद यह term को accept करेंगे और submit के option पे click करेंगे submit के option पे click करते ही देखे यहां पे submitted successfully हो जाएगा यहां से इसको हम okay के option पे click कर देंगे तो नीचे आप देख सकते हैं submitted successfully हो चुका है उसके बाद हम यहां go to home page इसके option पे click करेंगे और अपना home page में आ करके देखेंगे तो देखे मेरा यहां पर भी successfully हो जाएगा देखे यह 500 step अभी मेरा complete है अब मुझे कुछ भी ने करना है अब मुझे बस wait करना है आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो like कीजिए comment कीजिए share कीजिए और इस तरह का interesting वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए